Hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइस मैं आपको MHT CET examination के जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके बारे में डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो देने वाला हूँ। जैसे कौन कौन ये एग्जामिनेशन दे सकता है, डोमिसाइल का क्या इंपॉर्टेंस है एंड और भी बहुत सारी डिटेल्स। साथ ही में ऑफिशियल जो इन्फॉर्मेशन ब्रोशर है वो मैं आपको दिखाऊंगा भी, ताकि आपको सारी जो चीज़ है वो देखने को मिले एंड समझ में भी आए। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि आपको ये सारी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए। तो ये गई CET cell का ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन ब्रोशर एंड यहाँ पे गाइस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो दी हुई है। तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पे लिखा है guys, all the candidates passed appearing at the qualifying examination HSC twelfth standard examination और its equivalent examination and having Indian nationality are eligible for appearing for MHT CET 2024। There is no age limit for admission and appearing to MHT CET 2024 examination। ठीक है, तो इसका मीनिंग यही है कि सपोज अगर आप अपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अभी हो या फिर आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास कर लिया है तो आप सभी जो स्टूडेंट्स हैं वो MHT CET 2024 की जो एग्जामिनेशन है वो दे सकते हो। अगर आप महाराष्ट्र स्टूडेंट हो तब भी आप इस एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हो। अगर आपने अपना ट्वेल्थ महाराष्ट्र के बाहर से किया है तब भी गाइज आप ये जो एग्जामिनेशन है वो दे सकते हो। उसमें आपका जो कैंडिडेचर टाइप है वो रहेगा आउट ऑफ महाराष्ट्र। ठीक है, साथ ही में गाइज यहाँ पे कैंडिडेट टाइप के बारे में डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो दी हुई है। जैसे कैंडिडेट ए क्या होता है, कैंडिडेट बी क्या होता है, कैंडिडेट सी एंड ऐसी सारी इन्फॉर्मेशन। बट एक बात समझ लो, अगर आपका ट्वेल्थ हुआ है या फिर अगर आप अभी ट्वेल्थ में हो तो आप MHT CET 2024 की एग्जामिनेशन जो है वो दे सकते हो। यहाँ पे कोई भी जो एज लिमिट या फिर ऐसी कोई भी जो चीज़ है वो नहीं है। साथ ही में अगर आपने 2023 में या फिर 2022 में MHT CET की एग्जामिनेशन दी होगी एंड अगर आपको लगता है कि 2024 में भी एग्जाम देना चाहिए तो तब भी गाइज आप MHT CET के एग्जामिनेशन के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे ऐसी कोई भी लिमिट नहीं है कि ये एग्ज़ाम जो है वो आप एक ही बार दे सकते हो। अगर आपको ये एग्ज़ाम फिर से देना है तो फिर से आप दे सकते हो। एंड फिर गाइज अगर आपने 23 को भी एग्ज़ाम दी थी एंड 24 में भी एग्ज़ाम दोगे तो जो भी आपका लेटेस्ट स्कोर है वो जो है गाइज वो एडमिशन के टाइम जो है वो कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा गाइज यहाँ पे आपको ऐसा भी नहीं कि टेंथ में 45% रहना चाहिए तभी आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल रहोगे एंड टेंथ में सपोज अगर आपको 50% के ऊपर रहेंगे तभी आप एलिजिबल रह सकते हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप बस ट्वेल्थ पास भी हो या फिर टेंथ बस पास भी हो, 35% भी है, तब भी आप ये एग्ज़ाम जो है वो दे सकते हो। एग्ज़ाम में आपको ऐसा कोई भी जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। जो कंडीशंस होती है गाइज वो होती है एडमिशन्स के लिए। जब एग्ज़ाम हो जाएगी आपका रिजल्ट लग जाएगा एंड उसके बाद जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो उसके लिए गाइज फिर यहाँ पे जो है वो कंडीशंस होती है। जैसे आपको मिनिमम अपने ट्वेल्थ में जो है वो 45% लगेंगे, अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो तो आपको 40 परसेंटेज जो है वो लगेंगे। तो एग्ज़ाम देने के लिए ऐसा कोई भी क्राइटेरिया नहीं है, कोई भी एग्ज़ाम जो है वो दे सकते हैं। बट जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो उसमें गाइज फिर यहाँ पे आपको जो है वो टर्म्स एंड कंडीशंस एंड कुछ जो मार्क्स है वो आपको देखना पड़ेगा कि इसके ऊपर ही रहना चाहिए। जैसे मिनिमम ऐसा ही होता है कि अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो तो आपको ट्वेल्थ में फोर्टी परसेंट या फिर उसके अबो रहना चाहिए। एंड अगर आप ओपन कैटेगरी के स्टूडेंट हो तो आपको 45 या फिर उसके ऊपर जो है वो परसेंटेज रहना चाहिए, ठीक है। साथ ही में यहाँ पे फार्मेसी, इंजीनियरिंग सभी के एडमिशन के बारे में डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो दी हुई है। तो जब भी गाइज एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो उस टाइम में आपको डिटेल में एडमिशन का क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है एंड कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे उसके बारे में डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो दे दूंगा। एंड अभी तो यही चीज़ है कि एग्जाम के लिए ऐसा कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है, बस आप अपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में रहना चाहिए या फिर आपका ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए तो, तो आप ये जो एग्जाम है वो दे पाओगे एंड ऐसे कोई प्रॉब्लम जो है वो आपको फेस नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा भी अगर सपोज आपका कोई डाउट है या फिर आपके एजुकेशन में कोई गैप ईयर है तब भी आप ये एग्जाम दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके अलावा कोई और प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा गाइस कि आपके सभी क्वेश्चंस के जो आंसर है वो दे दूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते गाइस ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।